तो फ्रेंड्स, मार्केट में आजकल अलग अलग वैरायटी की सब्जियाँ आसानी से मिल जाती हैं। तो अगर इस सीज़न में ये mix veg नहीं बनाया तो क्या बनाया? तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए mix veg की रेसिपी, जो एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में मैंने बनाया है और स्वाद में लाजवाब है ये। तो इसको आप बहुत आसानी से बना सकते हैं और खाने में एकदम मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। कभी भी आप बनाएं, किसी ओकेज़न में भी बना सकते हैं। तो आइए झटपट mix veg की रेसिपी शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाएं और उसके साथ आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो सबसे ऊपर वाला ऑल वाला टच करें, जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। mix veg बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कुछ सब्जियां। तो यहाँ पे सब्जियों को मैंने अच्छे से धो के कट कर लिया है और कोई भी एक बर्तन सेट कर ले, उसी से सारी चीज़ें लेना है। तो एक कप मैंने लिया है फूल गोभी, ऐसे मीडियम शेप में कटा हुआ। एक कप आलू, ये भी मैंने छील के मीडियम साइज़ में काट लिया है। एक कप ही गाजर लेंगे और हाफ कप हम लेंगे Onion. Onion के ऐसे स्लाइस को निकाल लेंगे और बड़ा बड़ा थोड़ा होना चाहिए, देखने में अच्छा लगेगा सब्जी में। हाफ कप capsicum, इसको भी चौकोर कट करेंगे। हाफ कप ही मैंने लिया है beans और इसके बाद 200 ग्राम मैंने लिया है फ्रेश paneer. Mix veg में फ्रेश paneer डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। तो अब चलिए बनाना शुरू करें। तो यहाँ पे एक पैन में ऑयल गरम करेंगे और इसमें हमें सब्जियों को फ्राई करना है और फ्राई करते करते ही साथ में पक भी जाएंगी। तो सबसे पहले आलू ऐड करेंगे और फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पे इसे हमें फ्राई करना है। ध्यान रखना है कलर चेंज नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे मैं गाजर भी ऐड कर रही हूँ क्योंकि आलू के पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैंने पहले डाला। और गाजर और आलू को दोनों को एक साथ मिलाते हुए थोड़ी देर तक हम ऐसे फ्राई करेंगे तो अच्छा से ये फ्राई होने के साथ साथ पक भी जाएगा और कलर चेंज नहीं होगा। तो मीडियम फ्लेम पे चलाएंगे। फ्रेंड्स, बस दो तीन मिनट लगा इसको फ्राई होने में और ये अच्छे से कुक हो गया है। देखिए फॉर्क से ऐसे चेक कर लेंगे और इसको अब हम निकाल लेंगे। तो ऐसे किसी छन्नी से निकालें जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ऑयल सारा वापस कढ़ाई में चला जाए और ये ऑयली ना हो, और किसी प्लेट में हम निकाल लेंगे इसको। अब बचे हुए ऑयल में बाकी सब्जियों को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ फूल गोभी और फ्लेम को मीडियम ही रखना है और उसी तरीके से इसको भी फ्राई कर लेना है। साथ ही साथ हम beans भी डालेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सारी सब्जियों को मैं यहाँ पे अलग-अलग कर रही हूँ फ्राई। पहले आलू को करके मैंने निकाल लिया क्योंकि एक साथ डालने से ऑयल भी ज़्यादा लगेगा और सारी सब्जियों का कुकिंग टाइम अलग होता है। और यहाँ पे हम डालेंगे मटर। तो ये फ्रेश मटर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ इसलिए यहाँ पे डाल रही हूँ। अगर आप फ्रोज़न ले रहे हैं तो आप इसको बाद में डालें क्योंकि वो पहले से ही पकी हुई होती है। तो इसको भी मिलाएंगे और इसको भी हम पका लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फूल गोभी बहुत जल्दी पक जाता है।
और जब ये आधा पक जाए तो यहाँ पे हम capsicum और Onion भी डालेंगे। इसको हम बाद में डाल रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हमें इसको पूरा नहीं पकाना है। जब सब्जी हम खाते हैं तो उसमें capsicum और Onion का क्रंच आता है तो अच्छा लगता है, इसीलिए इसको हम बाद में डालेंगे। और ये डालने के बाद बस एक से दो मिनट तक हमें पकाना है। तो प्याज डालने के बाद दो मिनट पकाने के बाद इसको चेक कर लेंगे। तो गोभी को चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये कुक हो चुकी है। तो mix veg में हमें इतना ही सब्जी पकाना है कि वो पक जाए लेकिन टूटे फूटे ना। जब हम mix veg खाते हैं तो सारी सब्जियों का पीस अलग-अलग दिखता है, तभी अच्छा लगता है। तो इसको भी निकाल लेंगे ऐसे छानते हुए और सारी सब्जी को एक प्लेट में हम ऐसे रखते जाएंगे। एक्स्ट्रा ऑयल को मैंने निकाल दिया है, सिर्फ कढ़ाई में एक चम्मच बचाया है। इसमें हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े साइज के प्याज, ऐसे रफली कटे हुए, और रफली कटे हुए प्याज को डाल के हम सॉफ्ट होने तक भूनेंगे, इसके कच्चापन ख़त्म होने तक। और इसका एक बढ़िया सा हमें ग्रेवी तैयार करना है फ्रेंड्स, जो सब्जी के स्वाद को बढ़ा दे। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे लहसुन, 10 से 12 छिले हुए लहसुन। अदरक भी डालना है, दो इंच अदरक ऐसे रफली कटे हुए। और इन सारी चीज़ों को हमें बस हल्का सा भूनना है, इसके कच्चापन ख़त्म होने तक। ज़्यादा हमें कलर नहीं लाना है, गोल्डन नहीं करना है। और साथ ही साथ ग्रेवी को बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनाने के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वन टेबल स्पून मगज, melon seeds कहते हैं फ्रेंड्स। और इसको मैंने धो लिया है, धो के डालेंगे, इससे हमारी ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही मस्त आएगा, एकदम क्रीमी सा। साथ ही साथ 10 से 12 काजू भी डाल रही हूँ मैं। आप चाहें तो बिना काजू के भी बना सकते हैं। melon seeds और उसके अलावा ये खसखस जो आता है वो डाल देंगे तो वही काजू वाला टेक्सचर आपको मिल जाएगा। तो बस हल्का भूनना था, देखिए प्याज सॉफ्ट होने लगा है। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे टमाटर। तो तीन बड़े साइज़ का टमाटर मैं डाल रही हूँ, अगर छोटा है तो चार भी ले सकते हैं। और इसको भी रफली काट के ऐसे डालेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। तो यहाँ पे मैं फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा देती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि टमाटर में पानी होता है तो फ्लेम बढ़ा के पकाएंगे। और टमाटर के सॉफ्ट होने के लिए साथ ही साथ नमक डालना है। तो नमक मैं डाल रही हूँ वन एंड हाफ टी स्पून। पूरे सब्जी के मेज़रमेंट से नमक मैं यहीं पे डाल रही हूँ, आप स्वादानुसार डाल सकते हैं या फिर बाद में टेस्ट करके और डाल सकते हैं। तो अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए इसके लिए हम कवर करेंगे दो मिनट के लिए।
दो मिनट के बाद कवर को हटाएँगे और ऐसे मिक्स करेंगे एक बार। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर बहुत हद तक सॉफ्ट हो चुका है। इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और हमें ऐसा ही चाहिए, इसका कच्चापन भी ख़त्म हो गया है, सारी चीज़ें पक गई हैं और टमाटर सॉफ्ट हो गया है। तो अब फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और इस मिश्रण को ठंडा होने के बाद एक मिक्सिंग जार में डालेंगे, क्योंकि हमें इसका एक पेस्ट तैयार करना है। तो ढक्कन लगा के पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत स्मूथ सा पेस्ट मैंने बना लिया है, इसको साइड में रखते हैं। अब सब कुछ रेडी हो चुका है, अब चलते हैं हम फाइनल प्रोसेस की तरफ। तो पैन को मैंने साफ़ कर लिया है और इसमें हम डालेंगे one and half tablespoon cooking oil. हल्का सा जैसे ये गर्म हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून जीरा और फ्लेम को एकदम लो रखना है फ्रेंड्स कि ये जले ना। एक तेज़पत्ता डालेंगे, दो छोटी इलायची बीच से तोड़ के, दो इंच दालचीनी फ्लेवर के लिए, चार लौंग और तीन हरी मिर्च डाल रहे हैं फ्रेंड्स। तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा और खटाई या बढ़ा सकते हैं जितना आपको तीखा पसंद है। और लो फ्लेम पे हल्का सा जीरा के चटकने तक हम फ्राई कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप फ्लेम को लो रखें या फिर फ्लेम को ऑफ भी कर सकते हैं, क्योंकि सूखे मसाले बहुत जल्दी जलने लगते हैं, ये ध्यान में रखना है आपको। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जीरा और धनिया पाउडर जो मैंने मिक्स रखा है, तो टू टीस्पून, हाफ टी स्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा सब्जी में कलर आता है। और अब सूखे मसालों को हम ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा खुशबू आने तक भूनना है फ्रेंड्स। और जब तेल के साथ सूखे मसाले भूनते हैं तो इतना लाजवाब फ्लेवर आता है फ्रेंड्स, इतनी अच्छी खुशबू आती है कि पूरा घर खुशबू से एकदम भर जाता है। तो इस तरीके से आप ज़रूर सब्जी का ग्रेवी बनाइएगा। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये। और जैसे ही एक मिनट में ये इसमें से खुशबू आनी शुरू हो जाए, इसमें हम अपना ये प्यूरी डालेंगे जो हमने प्याज लहसुन का प्यूरी बना के रखा है। तो इसमें डालते हैं, मिक्सी में पानी डाल के वो भी निकाल लेंगे सारा। और अब हम मसाले के साथ इस प्यूरी को मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। और देखिए कितना अच्छा कलर दिख रहा है फ्रेंड्स। और अब यहाँ पे फ्लेम को हमें मीडियम रखना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कवर करके हम एक दो मिनट के लिए इसको पकाएंगे अभी।
दो मिनट हो चुका है और इतना पकाने के बाद थोड़ा थोड़ा ये ऑयल भी ऊपर से सेपरेट होने लग जाता है। तो समझ लीजिए कि हमारा प्यूरी अच्छी तरह से तैयार हो गया है। और अब यहाँ पे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी डालेंगे, जितना थिकनेस हमें चाहिए उसके हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, अभी हाफ कप डाला है, बाद में मैं मिला के देख के और डालूँगी। तो इसको एक बार अच्छे से मिला लेते हैं। और फ्रेंड्स, इसी टाइम पे टेस्ट करके आप नमक भी ऐड कर सकते हैं, मैंने तो पहले ही डाल लिया है नमक।
यहाँ पे थिकनेस एकदम परफेक्ट लग रहा है। तो अब इसमें हम सब्जियाँ ऐड करेंगे जिसको हमने पहले ही फ्राई करके रखा हुआ है। तो ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है फ्रेंड्स, सारी सब्जियाँ का कलर एकदम अलग-अलग दिख रहा है और कुछ भी टूटा नहीं है इसमें। और हम paneer भी ऐड कर लेंगे साथ में। और अब हम ग्रेवी के साथ इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो रेस्टोरेंट स्टाइल में जो बनता है mix veg, वो थोड़ा सा क्रीमी होता है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता है। तो आज मैं उसी स्टाइल में बना रही हूँ, लेकिन आप थोड़ा सा चाहें तो मिर्च इसमें बढ़ा सकते हैं। तो इसको एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये थिक लग रहा है और मिक्स होने के बाद थोड़ा सा और थिकनेस तो बढ़ेगा ही। और इसको हम दो मिनट के लिए कवर करेंगे। हमारी सारी सब्जियाँ पकी हुई हैं, कुक है, लेकिन ये जब मसाले के साथ एक बार हम पकाएंगे तो अंदर तक टेस्ट जाता है, जो बहुत ही अच्छा लगता है। तो दो मिनट कवर करके पकाना है। दो मिनट के बाद ही हम इसको कवर हटा के देख लेंगे। तो ये देखिए ऊपर से थोड़ा-थोड़ा ऑयल भी रिलीज होने लगा है। और अब यहाँ पे हम डालेंगे कसूरी मेथी, हल्का सा क्रश करके डालेंगे, तब इसका स्वाद बहुत बढ़ के आएगा, एकदम रेस्टोरेंट वाला फ्लेवर आएगा फ्रेंड्स, आपको लगेगा नहीं कि घर में बनाया है। वन टीस्पून डालेंगे गरम मसाला, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी सब्जी में। इसको भी एक बार हम मिला लेते हैं। और ये फाइनली हमारा mix veg बनके तैयार हो गया है। कितना लाजवाब दिख रहा है। लास्ट में थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ता डालेंगे और इसको भी मिला लेते हैं। और ये देखिए हमारा लाजवाब mix veg घर में आसानी से बनके तैयार हो गया है। और अब मैं इसका टेक्सचर आपको दिखा रही हूँ मिक्स करने के बाद। तो फ्रेंड्स ये देखिए लग रहा है ना एकदम रेस्टोरेंट वाला mix veg, कितना सुंदर कलर आया है और सारी सब्जियों का जो पीस अलग-अलग दिखता है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है फ्रेंड्स। इसको आप कभी भी बना के खा सकते हैं और आपने देखा मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है, आसानी से बना सकते हैं इसको। तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर आप बनाइएगा। वीडियो पसंद आने से ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।